हेलो दोस्तों, आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ एक कप गेहूँ के आटे से बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और हेल्दी से नाश्ते की रेसिपी। सबसे अच्छी बात पता है, ये गेहूँ के आटे से बन रहा है तो मतलब कोई भी इसे बना सकता है। तो चलिए बनाना स्टार्ट कर लेते हैं। तो मैंने यहाँ पे एक कप गेहूँ का आटा लिया है दोस्तों। उसी के साथ मैंने यहाँ लिया है आधी चम्मच जीरा, जिसे इस तरह से हमें हाथों से क्रश करके डालना है। इससे जो टेस्ट है ना वो इन्हांस हो जाता है। अब मैं यहाँ डाल रही हूँ स्वाद अनुसार नमक। तो दोस्तों नमक अपने अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं, जैसे भी आप खाना प्रेफर करते हो, ठीक है। अब इसके बाद मैं यहाँ पर डाल रही हूँ दो चम्मच दही। तो ये मैंने खट्टेपन के लिए डाला है। अगर दही आपके पास अवेलेबल ना हो तो इसकी जगह आप नींबू का रस भी ले सकते हैं, ठीक है। अब मैं यहाँ पे डाल रही हूँ एक पैकेट इनो। तो दोस्तों इनो हमें ओनली लाइम फ्लेवर का ही लेना है, यानी कि जो नींबू का फ्लेवर होता है ना वही लेना है, और कोई सा फ्लेवर नहीं लेना है, नहीं तो वो फ्लेवर हमारे जो नाश्ते में आ जाएगा, फिर टेस्ट अच्छा नहीं आएगा, ठीक है। इसीलिए इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। अब मैं यहाँ पे ले रही हूँ रूम टेम्परेचर वाला पानी। अच्छी तरीके से हम इसका घोल तैयार कर लेंगे। तो मेरे पास इस तरह का हैंड ब्लेंडर है। अगर दोस्तों आपके पास हैंड ब्लेंडर नहीं है इस तरह का, तो आप नॉर्मल जो चम्मच होती है ना चावल खाने वाली, उससे भी इस तरह का घोल बना के तैयार कर सकते हैं। बिल्कुल भी दोस्तों इसमें हमें लम्स नहीं चाहिए। अच्छी तरीके से आप फेंट लीजिएगा दो मिनट के लिए, बहुत बढ़िया सा फिट जाएगा। तो दोस्तों जब तक मैं इसे फेंट रही हूँ ना, आप मुझे कमेंट में जल्दी जल्दी बताइए कि सुबह के नाश्ते में आप क्या खाना पसंद करते हैं, ठीक है। और यहाँ आप देख सकते हैं मैंने अच्छी तरह से इसे फेंट लिया है, बिल्कुल भी इसमें लम्स नहीं है। तो टोटल दोस्तों मैंने यहाँ पे एक कप में से दो चम्मच हम निकाल देंगे ना, इतना पानी मैंने यहाँ पे डाला है, ठीक है। अब दोस्तों हमें इस नाश्ते को बिल्कुल भी रेस्ट पे रखने की ज़रूरत नहीं है। तो मैंने यहाँ पे एक पैन ले लिया है, उसके ऊपर मैं थोड़ा सा तेल ग्रीस कर रही हूँ, आप चाहें तो ना करें, ठीक है। अब डायरेक्टली जैसे ही हमारा पैन गर्म हो जाएगा ना, उसमें हम डाल देंगे हमारा बैटर जो हमने बनाया हुआ था, ठीक है। तो आप देख सकते हैं इसकी कंसिस्टेंसी ना ही ये ज़्यादा गीला है और ना ही ज़्यादा पतला, तो इस तरह का ही रहना चाहिए। अगर ये ज़्यादा पतला हुआ तो जब हम इसके ऊपर सब्जियाँ लगाएंगे तो वो कच्ची रह जाएंगी, ठीक है। अच्छी तरह से फैला दीजिए, आप देख सकते हैं बिल्कुल भी इसमें मेहनत नहीं लगेगी, बस एक चम्मच आप डालेंगे और आसानी से ये फैल जाएगा, ठीक है। अब हम डाल देंगे इसमें कुछ सब्जियां, तो अपने अकॉर्डिंग आप कम या ज़्यादा कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे एक मीडियम साइज़ प्याज जिनको बारीक टुकड़ों में कट कर लिया था वो इसके ऊपर डाल दे रही हूँ। और हाँ दोस्तों, आप पैन की जगह कोई तवा भी ले सकते हैं, लेकिन पैन लेने से ये फ़ायदा हो जाता है कि इसको हम आसानी से ढक सकते हैं, ठीक है। इसीलिए मैंने पैन लिया हुआ है। मैंने यहाँ पे थोड़ी सी शिमला मिर्च भी बारीक टुकड़ों में कट कर ली थी।
उसको भी हम इसके ऊपर लगा देते हैं। ठीक है, तो अपने अकॉर्डिंग अगर आपको ज़्यादा सब्जियाँ खाना पसंद हो ना तो थोड़ी ज़्यादा भी लगा सकते हैं। दो हरी मिर्च जिन्हें भी मैंने बारीक टुकड़ों में कट कर लिया था। तो अगर दोस्तों आप बच्चों के लिए बना रहे हैं तो हरी मिर्च पूरी तरह से स्किप भी कर सकते हैं, इसके बिना भी ये टेस्टी लगेगा। ठीक है, अब मैं यहाँ पे डाल रही हूँ कुछ टमाटर। तो अगर आपके पास गाजर हो तो वो भी आप बारीक टुकड़ों में कट करके डाल सकते हैं, या फिर कैबेज यानी कि जो पत्ता गोभी होती है वो भी लगा सकते हैं, कुछ भी लगा सकते हैं हेल्दी बनाने के लिए। ठीक है, अब मैं यहाँ पे डाल रही हूँ थोड़ा सा हरा धनिया, ठीक है, ताकि जो हमारा जो नाश्ता है ना वो देखने में भी अच्छा लगे। थोड़ी सी चिली फ्लेक्स डाल रही हूँ। तो बच्चों के लिए जब बनाए ना तो ओनली चिली फ्लेक्स से ही आप बना लीजिएगा, इससे भी बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। ठीक है, अब थोड़ा सा टेस्ट डिफरेंट करने के लिए मैं यहाँ पे डाल रही हूँ मिक्स हर्ब। ये पूरी तरह से ऑप्शनल है, अगर आप मिक्स हर्ब नहीं डालना चाहते तो इसकी जगह आप काली मिर्च का पाउडर भी डाल सकते हैं। थोड़ा सा हम नमक डाल देंगे ऊपर से।
नमक स्प्रिंकल करने से दोस्तों इसका टेस्ट ना बहुत बढ़ जाता है, ज़रूर डालिएगा, ठीक है। अब हमें ढक के रख देना है। यहाँ दोस्तों तीन मिनट तक हमें इसको ढक के रख दिया था, अब ढक्कन हटा लेंगे। आप देख सकते हैं जो हमारा बैटर है वो ऊपर से कैसे सूख गया है। तो मैं यहाँ पे थोड़ा सा तेल से इसे ग्रीस कर रही हूँ। ये पूरी तरह से ऑप्शनल है, अगर आप लगाना चाहते हैं तो लगा सकते हैं, अदरवाइज़ स्किप भी कर सकते हैं, ठीक है। अब इसे हम पलट देते हैं और बस इस तरह से अब हमें इसे दबाते हुए सेक लेना है। गैस की जो फ्लेम है उसे मीडियम ही रखिएगा ताकि अंदर तक जो हमारा नाश्ता है वो अच्छी तरह से पक जाए। और बस इस तरह से दबाते हुए हमें दोनों साइड से उलट-पुलट करते हुए सेक लेना है। ये देखिए बहुत बढ़िया सा सिक गया ना इस साइड भी। तो बस ऐसे ही उलट-पुलट करते हुए हमें सेक लेना है। और ये देखिए दोस्तों हमारा नाश्ता बनके तैयार है। बस अब हमें इसको बाहर निकाल लेना है। इसी तरह मैं और भी बना लेती हूँ। और देखिए देखने में ही कितना टेम्पटिंग लग रहा है ना, खाने में कहीं ज़्यादा टेस्टी लगेगा। और अब मैं इसे तोड़ के भी बता देती हूँ। देखिए बिल्कुल भी दोस्तों ये कच्चा नहीं है क्योंकि हमने इसे दबाते हुए सेका था। आप बच्चों के लंच बॉक्स में भी इसे रख सकते हैं या फिर हस्बैंड के टिफ़िन बॉक्स में भी। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है और बहुत ही ज़्यादा डिफरेंट टेस्ट करता है ये। तो मैं तो इसे टमाटो सॉस के साथ एंजॉय कर रही हूँ। आप ये नाश्ते की रेसिपी घर पे कब ट्राई कर रहे हैं मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। अगर वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आए तो वीडियो को लाइक और मेरे चैनल यानी कि Renu Recipes चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। और ये बिल्कुल फ्री है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय श्री श्याम।